Jewellery market.
भारत में चांदी के आभूषणों का निर्यात अट्ठासी फीसदी घटा, GJEPC ने जारी किए आंकड़े। अप्रैल अगस्त में तेईस दशमलव नौ करोड़ डॉलर रहा चांदी का निर्यात। वित्त वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह में दिखी थी चांदी निर्यात में बढ़ोतरी। भारत से चांदी के आभूषणों का निर्यात चालू वित्त वर्ष में अब तक अट्ठासी फीसदी घटा है। इस क्षेत्र की शीर्ष संस्था रत्न एवं आभूषण निर्यात संवर्धन परिषद यानी कि GJEPC के आंकड़े दर्शाते हैं कि इस साल अप्रैल से अगस्त के दौरान भारत से चांदी के आभूषणों का कुल निर्यात तेईस दशमलव नौ करोड़ डॉलर यानी कि सोलह दशमलव दो आठ अरब रुपए रहा, जो पिछले साल की इसी अवधि में दो सौ दशमलव आठ एक करोड़ डॉलर यानी कि एक सौ उनतीस दशमलव चार एक अरब रुपए था। भारत से चांदी के आभूषणों और शिल्पकृतियों का निर्यात वित्त वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह में सबसे अधिक चार दशमलव शून्य दो अरब डॉलर रहा था। तब भारत ने वैश्विक बाजार में थाईलैंड की बड़ी हिस्सेदारी हासिल कर ली थी, लेकिन अब रुझान पलट गया है। थाईलैंड ने निर्यात होने वाले अपने चांदी के आभूषणों को आधुनिक डिजाइनों से ज्यादा आकर्षक बनाया है, जबकि भारतीय निर्यातक अभी तक पुराने डिजाइन के गहनों का ही निर्यात कर रहे हैं। इस वजह से भारतीय निर्यातक उपभोक्ताओं की मांग के अनुसार अपने गहनों को बदलने में नाकाम रहे हैं। Jewellery market, नई दिल्ली।
तो अपने व्यापार से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर जानने के लिए सब्सक्राइब करें Jewellery Market को।